दोस्तों जब भी आपको इस टाइप के क्वेश्चन मिल जाए और यहाँ पर आपको कहा जाए कि x का मान क्या होगा पता कीजिए। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर क्वेश्चन है two into x plus y is equal to में क्या है अस्सी माइनस थ्री वाई। यहाँ पर आपको पता करना है कि x का वैल्यू क्या होगा, यानी x बराबर वाट का चिन्ह है। तो x का वैल्यू कैसे निकालते हैं, बड़ी सिंपल होता है x का वैल्यू निकालना। तो देखिए सबसे पहले आपको करना क्या होता है, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में two into x plus y, यानी टू से सबसे पहले तो x और प्लस वाई में गुना करेंगे। तो जब टू का गुना करेंगे x में तो आपका हो जाएगा यहाँ पर टू एक्स, प्लस है बीच में तो प्लस लगाएंगे, फिर टू का गुना करेंगे y में तो आपका हो जाएगा टू वाई, समझ रहे हैं ना, बराबर के राइट में क्या है अस्सी माइनस थ्री वाई, तो अस्सी और माइनस थ्री वाई जो है इसको हम यहाँ पर लिख लेंगे। अब देखिए आपको ध्यान देना है कि आपको निकालना क्या है, तो आपको x का वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले आपको ये y वाला जो टर्म है उसको एक तरफ करना है, यानी यहाँ पर क्या है y है तो ये भी y वाला जो नंबर है ना, y और y वाला टर्म आपको एक साथ रख लेना है, क्योंकि y y एक जाति का है तो एक ही जगह रहता है। तो यहाँ पर क्या है टू एक्स, तो सबसे पहले टू एक्स लिखेंगे, उसके बाद प्लस क्या है टू वाई, तो प्लस टू वाई, और ये माइनस थ्री वाई बराबर के राइट में है और यही माइनस थ्री वाई बराबर के यहाँ पर लेफ्ट में आएगा, तो माइनस इधर है तो इधर आएगा तो प्लस में थ्री वाई हो जाएगा, यानी प्लस का थ्री वाई, इधर माइनस तो इधर आएगा तो प्लस, और बराबर के राइट में यहाँ पर अस्सी है तो बराबर के राइट में हम यहाँ पर अस्सी जो है लिख देंगे। अब देखिए हमको निकालना क्या है, तो हमको x का वैल्यू निकालना है। तो देखिए यहाँ पर प्लस में टू वाई और यहाँ पर प्लस में यहाँ पर थ्री वाई, तो टू वाई में थ्री वाई जोड़ेंगे तो आपका फाइव वाई हो जाएगा, और प्लस का ये वाला टू एक्स जो है इसको तो आपको लिखना ही पड़ेगा, और बराबर के राइट में क्या है यहाँ पर अस्सी है तो बराबर के राइट में यहाँ पर अस्सी लिखेंगे। अब ये जो है एक तरह का हमारा samikaran जो है तैयार हो चुका है, जो कि rakhik_samikaran है, लेकिन हमको x का वैल्यू निकालना है। तो सबसे पहले आपको x का वैल्यू निकालना है, तो x के छोड़कर बाकी जो टर्म है उसको बराबर के राइट में भेजना होगा। तो यहाँ पर टू एक्स है तो टू एक्स लिखेंगे, x वाला टर्म इधर ही, और यहाँ पर पहले से अस्सी है और ये जो प्लस में फाइव वाई बराबर के लेफ्ट में हम इधर जाएगा तो माइनस का फाइव वाई हो जाएगा। अब देखिए हमको यहाँ पर x का वैल्यू निकालना है, तो x के गुना में है दो, यानी टू एक्स है ना, तो दो और x जो है आपस में गुना में है, तो जब दो गुना में है बराबर के लेफ्ट साइड में इसको बराबर के राइट में भेजेंगे तो भागा में हो जाएगा, यानी x बराबर हमारे क्या हो जाएगा, ये तो पहले से अस्सी माइनस फाइव वाई है और इसके बट्टे में ये वाला दो आकर लग जाएगा, और यही आपका इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन हमारे सामने कब आते हैं, जब हम किसी भी ग्राफ को सॉल्व करते हैं ना, तो वहाँ पर हमको x का वैल्यू या y का वैल्यू ज्ञात करना होता है। तो इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं हमारे सामने आते हैं, या और भी बहुत सारे क्वेश्चन है जिसमें हम इन जो भी यहाँ पर उपयुक्त किए हैं जो भी रूल्स उसको यूज करना होता है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिए, और आप कौन सा टॉपिक चाहते हैं वो अभी कमेंट कीजिएगा, आपके कमेंट के हिसाब से वीडियो बनेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।